स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज का ये वीडियो दोस्तों झारखंड बोर्ड परीक्षा 2024 देने वाले सभी विद्यार्थी के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आज का ये जो वीडियो है पूर्ण रूप से आपका Passing Marks के ऊपर है, चाहे आप दोस्तों क्लास एट में पढ़ते हो, नाइन में, टेन में, इलेवन में, ट्वेल्व में, सबका दोस्तों अलग अलग Passing Marks होता है। ट्वेल्व का तो और अलग होता है, प्रैक्टिकल में अलग नंबर लाना होता है, थ्योरी में अलग नंबर लाना होता है, ठीक है। सारा क्लास का हम लोग देखेंगे और ये आप जो वीडियो है एग्जाम से पहले देख के जाइए ताकि आपको पता चल सके कि हम कितना नंबर लाएंगे कि पास होंगे, ठीक है। आ, बोर्ड एग्जाम दोस्तों टेन ट्वेल्व का छः फरवरी से है, नौवीं का आपका जो एक और दो मार्च को होगा, ग्यारहवीं का सत्ताईस अट्ठाईस फरवरी, आठवीं का नौ मार्च, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी विद्यार्थी देख रहे हैं पांचों क्लास का वीडियो को अंत तक देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कितना नंबर लाएंगे कि पास होंगे, कितना नंबर लाएंगे कि फेल हो जाएंगे, तो इतना नंबर लाना जरूरी है। कितना नंबर लाएंगे सर, चलिए बता देते हैं। अगर दोस्तों आप क्लास टेंथ के विद्यार्थी हैं, ध्यान से सुनिएगा, मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2024 देने वाले बोर्ड एग्जाम छह फरवरी से स्टार्ट है, ठीक है। तो आपको कितना नंबर लाना है, तो आपको जो है दोस्तों देखिए, और एक चीज और बात, आपका एडिशनल का एग्जाम होगा कि नहीं सभी क्लास का, ठीक है, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलिए तो देखिए, अगर आप क्लास टेंथ के विद्यार्थी हैं तो थ्योरी का जो पेपर होता है अस्सी नंबर का होता है, प्रैक्टिकल का जो पेपर होता है यानी कि वो होता है आपका बीस नंबर का, जिसको हम लोग इंटरनल असेसमेंट भी कहते हैं, ठीक है। तो देखिए आपका कुल मिला के दोस्तों सौ नंबर का बोर्ड एग्जाम होता है और सौ में से अगर आप तैंतीस परसेंट ले आते हैं, ठीक है, तैंतीस परसेंट जो कि बनता है तैंतीस नंबर, अगर आप तैंतीस नंबर लाते हैं तो दोस्तों आप एग्जाम में पास हो जाइएगा। हर सब्जेक्ट में आपको तैंतीस नंबर लाना जरूरी है। और बात करते हैं कि आपका एडिशनल का एग्जाम होगा कि नहीं, तो क्लास टेंथ के विद्यार्थी हैं तो आपका एडिशनल का एग्जाम हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है। एडिशनल का एग्जाम दीजिएगा, इसका एक फ़ायदा भी है। अगर आप एडिशनल में दोस्तों बहुत अच्छा नंबर ला देते हैं, मान के चलिए कि आप जो है अंठानवे या फिर आप जो है पैंसठ, ठीक है, छोटा से बड़ा मान के चलिए इतना नंबर ला लेते हैं। और मैथ में मान के चलिए आप जो है पचास नंबर ला पाते हैं, ठीक है, किसी कारणवश साइंस में अगर आप हो सकता है तो कितना हो, साइंस में हो सकता है तो अगर आप साठ नंबर, तो अगर एडिशनल में अगर आपका ज़्यादा नंबर रहेगा तो वो एडिशनल जो है जिसका सबसे कम रहेगा, जैसे कि मैथ में अगर आपका कम है तो मान के चलिए आपका एडिशनल में सत्तर नंबर आया तो आपका सत्तर नंबर जुड़ेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से एडिशनल का एग्जाम दीजिएगा, अवश्य दीजिएगा, बहुत ही मस्त रहता है एडिशनल का एग्जाम। एग्जाम में अगर आप किसी भी कारणवश किसी भी नंबर में कम नंबर लाते हैं तो एडिशनल नंबर आपको जुड़ जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद करते हैं बात हम लोग क्लास ट्वेल्व का। तो क्लास ट्वेल्व का भी एडिशनल का एग्जाम होगा और बता देते हैं कि कितना नंबर आपको लाना है, ठीक है। तो देखिए क्लास ट्वेल्व का जो एग्जाम होता है दोस्तों प्रैक्टिकल और थ्योरी में अलग, जो भी जैसे कि जियोग्राफिक हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, तो ये ये सब पेपर दोस्तों आपका जो कितना नंबर का होता है, सत्तर नंबर का होता है, ठीक है। सत्तर नंबर का पेपर होता है और तीस नंबर का प्रैक्टिकल होता है। तो आपको सत्तर नंबर का तैंतीस परसेंट अलग से लाना होगा, प्रैक्टिकल में आपको तैंतीस परसेंट अलग से लाना होगा, ठीक है। तो सत्तर का जो तैंतीस परसेंट बनता है दोस्तों वो बनता है तेईस पॉइंट तेईस पॉइंट, ठीक है, वन परसेंट।
और 30 का जो 33% बनता है वो 9.9%, ठीक है, यानी कि 9.9 नंबर, ठीक है। तो प्रैक्टिकल में आपको 10 नंबर लगभग में लाना होगा और आपका थ्योरी में 23 नंबर, तब दोस्तों आप पास होंगे, वरना फेल हो जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप समझ जाइए कि इतना नंबर लाने से आपको पास होना पड़ेगा, ठीक है। और एडिशनल का एग्जाम जरूर दीजिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं क्लास 8, 9th और 11, तीनों को एक ही साथ हम लोग लेके चलते हैं, ठीक है। और आप दोस्तों वीडियो पर अंत तक बने रहेगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करना है, ठीक है। चलिए Class 11 का 27, 28, 29 फरवरी को एग्जाम है, नौवीं का 1 और 2 मार्च का, आठवीं का जो है 9 मार्च का, ठीक है। तो आप बोर्ड एग्जाम से पहले इसको देख लीजिए। जो भी क्लास 8, 9 और 11 के विद्यार्थी हैं, तो देखिए क्लास 8 का जो एग्जाम होता है वो 50 नंबर का होता है, ठीक है। अगर आप 50 नंबर में से 33% ला देते हैं, ठीक है, तो आप पास हो जाएंगे। 50 का 33% कितना होता है, तो 50 का 33% होता है 16.5 होता है, ठीक है। तो 16.5 नंबर आपको लाना होगा। अगर आप दोस्तों क्लास 9th के विद्यार्थी हैं और 11 के हैं, ठीक है, तो क्लास 9th और 11th, 8 भी देखिएगा, ठीक है, अभी, ठीक है। तो 9th और 11 का एग्जाम होता है 40 नंबर का, 10 नंबर का आपका स्कूल से दिया जाता है, ठीक है। तो टोटल मिलाकर ये हो गया आपका 50 नंबर का। अगर दोस्तों आप 50 में से इसका अगर 33% लाते हैं, 50 का 33% जो कि होता है 16.5, इतना नंबर लाएंगे तो आप पास हो जाएंगे, ठीक है, पास हो जाएंगे, फेल नहीं होंगे, ठीक है। और अगर इस चैनल से पढ़ें तो इतना नंबर तो बहुत ही कम होता है, हमारे यहाँ पढ़ते हैं तो बात कीजिए 90%, ठीक है। तो इतना नंबर लाने से आप दोस्तों पास हो जाएंगे अगर 8वीं 9वीं 11वीं के विद्यार्थी हैं, ठीक है। देखिए और एक और चीज़ बात दोस्तों, 9वीं और 11वीं में एक ऑफर भी चलता है, ठीक है। और अगर आप जो है आपका एडिशनल का एग्जाम नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ 5 गो सब्जेक्ट का एग्जाम होगा, एडिशनल का एग्जाम 9वीं 11वीं का नहीं होगा, ठीक है। और ज़रूरी बात, अगर 9वीं और 11वीं के विद्यार्थी आपका 5 सब्जेक्ट का एग्जाम होगा, ठीक है, अगर किसी कारणवश एक सब्जेक्ट में अगर आप फेल हो जाते हैं, ठीक है, एक सब्जेक्ट में फेल होते हैं तो आपको पास कर दिया जाएगा, ठीक है। क्या कर दिया जाएगा, पास कर दिया जाएगा। 4 सब्जेक्ट में पास होंगे तो आपको पास ही रहेगा, ठीक है। अगर दोस्तों आप बोर्ड एग्जाम 2024 का तैयारी कर रहे हैं और बोर्ड एग्जाम बहुत ही नज़दीक आ चुका है, इसमें आपको कुछ नहीं पता चल रहा है, 90% पार नंबर लाना चाहते हैं तो आप सभी के लिए दोस्तों सबसे बेहतरीन गैस पेपर को लेकर आ चुके हैं, ठीक है, जिसका दोस्तों नाम दोस्तों तहलका गैस पेपर है, जैसे कि आप यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग बात करते हैं, इसलिए बात करें क्योंकि एग्जाम बहुत ही नज़दीक है और तैयारी करना है तो दोस्तों इसको अगर आप लेते हैं तो बहुत अच्छा नंबर आएगा। क्लास 8 हो गया, 9 हो गया, 11 हो गया। नाम दोस्तों तहलका गैस पेपर है, प्राइस बहुत ही कम है, ठीक है। चाहे आप Class 11 का आर्ट्स है, साइंस है, कॉमर्स है, सभी क्लास का गैस पेपर उपलब्ध है, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पर गैस पेपर का जो प्राइस जो दिख रहा है, ठीक है। क्लास 8 के जो विद्यार्थी ऑल सब्जेक्ट आपको 30 रुपये में मिल जाएगा। क्लास 9 का विद्यार्थी है तो ऑल सब्जेक्ट आपको 30 रुपये में मिल जाएगा। Class 11 का है तो ऑल सब्जेक्ट आपको 40 रुपये में मिल जाएगा।
और ये जो आपका गैस पेपर है दोस्तों मॉडल पेपर का रोल निभाएगा, क्योंकि अभी तक आपका मॉडल पेपर जारी नहीं हुआ है और होगा कि नहीं इसका कोई गारंटी नहीं है। और एग्जाम है दोस्तों, अगर बोर्ड एग्जाम 2024 में धाकर तैयारी करना चाहते हैं तो गैस पेपर को जरूर खरीदें। कैसे खरीदना है तो यहाँ पर देख लीजिए, कैसे मिलेगा गैस पेपर, तो व्हाट्सएप पर ऑनलाइन मिलेगा। यहाँ पर जो नंबर दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पर भी हम आपको लगा देते हैं। इस नंबर पे दोस्तों आपको व्हाट्सअप करना है। अगर आप पेटीएम चलाते हैं, यूपीआई फ़ोनपे चलाते हैं तो आपको दोस्तों क्यूआर कोड भेजा जाएगा ता, ताकि आप जो है चालीस रुपया, अगर इलेवन में है तो चालीस रुपया पे कर दीजिएगा, नाइन में तो तीस और एट में तो तीस रुपया पे कर दीजिएगा। आपको गैस पेपर व्हाट्सएप पर मिल जाएगा, जिसका नाम तहलका गैस पेपर है। और ये जो गैस पेपर दोस्तों बोर्ड एग्जाम 2024 का मॉडल पेपर का रोल निभाने वाला है, क्योंकि मॉडल पेपर अभी तक आया नहीं है तो आप इसको लेकर पढ़िए ताकि एग्जाम में मस्त लगे। और ये आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिलेगा, तो जल्दी से व्हाट्सएप कीजिए, ठीक है। कोई दिक्कत होगा नीचे कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।